परिचाय पच्चो, इस चित्र में आप क्या देख सकते हैं? सर्थ, हम एक कुट्टा और उसका पिल्ला देख सकते हैं. सही, इस चित्र में बने बीच क्या सम्रूप आम का पाधा उत्पन्न कर सकते हैं? नहीं, आम का पाधा आम के बीच से ही उत्पन्न हो सकता है. कौन दिखता है तुम या तुम्हारा चचेरा भाई मैं अपने पिता जी के एकदम समान दिखूंगा नहीं समान संत्ति उत्पन करने की ये घटना विभिन जीनों की वन्शगदी पर निर्भर करती है उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे मेंडल के वन्शागती के नियम समझना एक जीन के वन्शागती प्रतिरूप को समझना वन्शागती के विभिन नियमों की पहचान करना पनेट वर्क और इसकी करना को समझना परिक्षार्थ संकर की पहचान करना मेंडल वाद मेंडल को अनुवन शिक्ता का जनक कहा जाता है उन्होंने पाइसम सेटाइवम यानी मतर की साथ किस्मों पर प्रियोग किया प्रारंब में कुछ कारणों की वजह से उनके परिणाम स्विकार नहीं किये गए लेकिन वर्ष 1900 में व्यूगो डीवरीज, कॉर्ल कॉरेंस और इरिक वॉन शेरमोक त्वारा उनके परिणामों की पुना खोज की गई पाइसम सेटाइवम मतर का पौधा इसके साथ विशेशक मेंडल द्वारा अपने प्रयोग के लिए पाइसम सेटाइवम के चुने गए साथ जोडे विपरीत लक्षन के थे मतर का पौधा ही क्यों? मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मतर के पौधे का चयण निमनलिखित कारणों से किया विशेशकों के लिए मतर के पौधे की अने किसमें वैकलपिक रूपों के साथ उपलब्द थी मठर के पौधों में स्वाप परागन होता है, इसलिए शुद्ध नसल आसानी से प्राप्त की जा सकती थी मठर का पौधा आसानी से व्रिधी कर सकता है मठर के पौधे में छोटी जीवनवधी होती है इसके पुष्प दुईलिंगी होते हैं मेंडल के प्रयोग के चरण मेंडल का प्रयोग तीन चरणों में संपन्य किया गया वास्तविक प्रजनन मेंडल द्वारा नोट किये गए साथ लक्षन जनकों से संतिती में पहुँचते हैं कि नहीं ये जानने के लिए उन्होंने साथ प्रकार के पौधों से सुखपरागαν त्वारह उत्पन्य बीच लिए मेंडल ने इन सभी को शुद्ध लक्षन नाम दिया शुद्ध पौधों का संकरण पौधों की दू अलग अलग किसमों पर परागण से संकर पौधे उत्पन्य करती है जो F1 पीड़ी बनाते हैं संकरों में 100 परागण F2 पीड़ी उत्पन्य करने के लिए प्रतेक F1 संत्ति का स्वापरागण कराए गया एक जीन की वन्श अगती मटर के पौधों की लंबी और बौनी किस्मों के बीच एकल संकर क्रॉस निमना नुसार है एकल संकर क्रॉस के परिडाम जीन मेंडल ने देखा कि कुछ स्थाई कारक आप परिवर्तित रूप में जनक से संतती तक अग्रसिध होते थे ये कारक जीन कहलाते है अलील जीन जो विपरियास विशेशकों के युक्म के लिए संकेत होते हैं अलील कहलाते है सम युग्मजी जीव अलील के समान युक्मवाले जीव विशम युग्मजी जीव अलील के अलग-अलग युक्मवाले जीव एकल संकर क्रॉस प्रभावी जीन अलील जो अभिव्यक्त होते हैं आप्रभावी जीन जीन जो अभिव्यक्त नहीं होते हैं या प्रभावी जीन की अनुपस्थिती में अभिव्यक्त होते हैं जीनो टाइप किसी लक्षन की संबंधित अभिव्यक्ति के लिए अनुवन्शिक संगटन फिनोटाइप दो जीनों के संयोजन के कारण दिखाई देने वाली द्रिश्य अभिव्यक्ति विसंयोजन के लक्षन जब युगमक अर्थ सूत्रम द्वारा उत्पन होते हैं तो जनकिये युगमके अलील विसंयोजित हो जाते हैं और केवल एक अलील युगमक तक संचारित होता है अलील का ये विसंयोजन एक यात्रिचिक प्रक्रिया है और इसलिए युक्मक में कोई एक अलील होने की संभावना 50 प्रतिशत होती है पनेटवर्ग पनेटवर्ग अनुवन्शिक संकरण में संतती के सभी संभावे जीनोटाइपों की प्राइक्ता की गड़ना करने को एक आलेखिये निरूपन है उधारण के लिए बड़ा टी छोटा टी यानि नर्का क्रॉस बड़ा टी छोटा टी यानि मादा एक आंतरिक F1 संकरण है निम्ना नुसार पनेटवर्ग बनाने के लिए एक जनक के अलील के एक सेट को सबसे उपर रखें और दूसरे जनन के अलील का दूसरा सेट एक तरफ रखें पनेटवर्ग की करना करना निम्नलिखित उधारण में दर्शाय गई रूप में अलील को केवल एक साथ जोड़ कर संतती की अलील सनचना का निर्धारण करें इस तरह के संकरण से F2 PD में निम्नलिखित परिणाम प्राप्त होंगे तीन लंबे पौधे और एक बौना पौधा तीन बटे एक फिनोटाइप अनुपाथ एक सम्युक्मजी लंबा दो विशम युक्मजी लंबे और एक सम्युक्मजी बौना पौधा यानि एक बटे दो बटे एक जीनोटाइप अनुपाथ संतती का जीनोटाइप इसके प्रजनन अप्रभावी प्रकार के साथ संतती द्वारा ग्यात किया जा सकता है ऐसा संकरण परिक्षार्थ संकरण कहलाता है उधारन के लिए लंबे पौधे के फिनोटाइप में जीनोटाइप दो बड़े टी या बड़ा टी छोटा टी हो सकता है इसका जीनोटाइप निमनलिखे तरेके से निर्धारित किया जा सकता है पहली स्थिती में सभी पौधे लंबे होते हैं इस प्रकार परिक्षार्थ पौधे का जीनो टाइप दो बड़े टी हैं। दूसरी स्तिथी में लंबे और बौने पौधे एक पटे एक के अनुपात में उत्पन होते हैं। इस प्रकार परिक्षार्थ पौधे का जीनो टाइप बड़ा टी छोटा टी है। वंशागती के नियम मेंडल के सिधान्त या वंशागती के नियम है प्रभाविता नियम इस नियम के नुसार जोड़े में एक कारक स्वयम को अभिव्यक्ति करता है और F1 पीड़ी में दूसरे की अभिव्यक्ति को रूखता है विसंयोजन नियम इस नियम के नुसार प्रतेक लक्षन के कारक युगमक निर्मान के दोरान विसंयोजित हो जाते हैं ताकि प्रतेक युगमक केवल एक कारक ग्रहन कर सके और सदैव शुद्ध रहे नर और मादा युक्मकों में दो कारकिया विशेशक बराबर आवरिती के साथ प्रकट होते हैं अपून प्रभाविता, सह प्रभाविता और बहु अलील अपून प्रभाविता, ये तब होती है जब एक निश्चित विशेशक के लिए कोई भी अलील प्रभावी नहीं होता है, इस प्रकार विशम युग्मजी वियस्टियों में एक मत्थे वर्ती अभिव्यक्ति पाई जाती है सह प्रभाविता, ये तब होती है जब एक विशेशक के लिए दोनों अलील प्रभावी होते हैं और विशम युग्मजी वियस्टियों में दोनों अभिवक्ति किये जाते हैं, ऐसी घटना बहु अलील के साथ देखी जा सकती है बहु अलील, ये एक विशेशक के लिए तीन अलील की उपस्तिती को संदर्भित करता है उधारण, मानव रक्त में तीन अलील, A, B, O होते हैं एक यही समय पर अलग-अलग विस्थलों पर दो जीनों को ध्यान में रखते हुए दो जीवों के बीच संकरन दुई संकर क्रोस कहलाता है, जैसा की आरेक में दर्शाया गया है दुई संकर क्रोस के परिणाम दुई संकर क्रोस F2 पीड़ी में चार प्रकार के पौधे 9 बटे 3, बटे 3, बटे 1 के पीनो टाइप अनुपात में उत्पन्न करते हैं दो नए संयोजन उत्पन्न किये जाते हैं, गोल हरा और जुडिदार पीला एक लक्षण की वन्शागती, दूसरे लक्षण की वन्शागती से सौतंत्र थी, सौतंत्र अफ्योहन का नियम सौतंत्र अफ्योहन का नियम समझात गुण सूत्र के विभन जोडों में इस्थित, कारकों या अलील के विभन लक्षन युग्मक निर्मान के दोरान अपने विसई योजन में एक दूसरे से सौतंत्र होते हैं और निशेचन द्वारा संतती में एक साथ आ जाते हैं क्या आप जानते हैं? पादब जीनों का अध्यान करने के लिए मेंडल के नियमों का अनुप्रयोग, दूतिये पीडी के जैव इंधनों के लिए महतपून, संप्रित, उर्जा फसलों को उत्पन्न करने के लिए लागू किये जाते हैं, जैसा कि सोयबीन उत्पादों की किस्में सारा हंश मेंडल ने सबसे पहले इस घटना का क्रम बद्ध अध्यान किया मेंडल ने बताया कि लक्षणों के नियामक कारक जिने बात में जीन कहा गया, जोडे में पाए जाते हैं, जो अलील कहलाते हैं उन्होंने देखा कि संतितित में लक्षणों की अभिव्यक्ती भिन्न प्रथम पीड़ी यानी F1, दुईतिय पीड़ी F2 और अगली पीड़ियों में एक निश्चित प्रकार से होती है आप्रभावी लक्षणों की अभिव्यक्ती केवल सम्युग्वजी अवस्था में होती है दुई संकर क्रॉस में अभिव्यक्त फिनो टाइप अनुपात 9 बटे 3 बटे 3 बटे 1 है वंशगती के 3 नियम प्रस्तुत करते हैं प्रभावी विसयोजन का नियम और स्वतंद्र अव्योहन का नियम मानवरत्त समोह में एक विशेशक A, B, O के लिए 3 अलील होते हैं अपोन प्रभाविता तब होती है जब एक निश्चित विशेशक के लिए कोई भी अलील प्रभावी नहीं होता है